हाय गाइस, मैं हूं अजय कंबोज और इस Video में हम बात करेंगे basic knowledge of pharmaceutical industry के बारे में। Pharmaceutical industry की बेसिक बेसिक पॉइंट हम इस Video में जानने की कोशिश करेंगे। जो जो टॉपिक हम इस Video में कवर करेंगे वो होंगे कि ड्रग और मेडिसिनल प्रोडक्ट की DEFINITION क्या होती है, कितने टाइप की ड्रग्स होती है, नेचर ऑफ development की उनको जो इस तरह से बनाया जाता है तो उनको किस तरह डिवाइड किया जा सकता है, कितने टाइप्स में, और हम उनको किस तरह डिवाइड कर सकते हैं उनके नेचर ऑफ Selling में कि हम उसको जिस तरह बेचते हैं तो किस तरह उनको डिवाइड कर सकते हैं, Pharmaceutical market size कितना है, Growth Opportunities क्या है और marketing और Selling टाइप्स कितने हैं pharmaceutical industry में, उन सब के बारे में बात करेंगे। अगर हम pharmaceutical industry की DEFINITION की बात करते हैं तो pharmaceutical industry को हम इस तरह डिफाइन कर सकते हैं कि वो इंडस्ट्री जो मेडिसिनल ड्रग्स और प्रिपरेशन की मैन्युफैक्चरिंग, यूज और sell में इन्वॉल्व होती है उसको हम pharmaceutical industry कह सकते हैं। जो pharmaceutical industry होती है वो डिस्कवर करती है, वो जो भी जिन केसेज में इन्वॉल्व होती है वो डिस्कवरिंग होती है, रिसर्च होती है, development होती है, प्रोडक्शन होती है और marketing होती है ड्रग्स और मेडिसिनल प्रोडक्ट की। अगर हम ड्रग्स एंड मेडिसिनल प्रोडक्ट की बात करते हैं, उनकी DEFINITION की बात करते हैं, उनमें क्या क्या होता है, क्या क्या इंक्लूड होता है, उनकी बात करते हैं, तो ऑल मेडिसिन जो इंटरनल या एक्सटर्नल यूज के लिए यूज होती है, आदमियों के लिए यूज होती है, एनिमल्स के लिए यूज होती है, और वो सभी सब्सटेंसेस जो डायग्नोसिस, ट्रीटमेंट, मिटिगेशन या प्रिवेंशन के पर्पज़ के लिए यूज किया जा रहा है किसी डिजीज़ में या डिसऑर्डर में, चाहे वो ह्यूमन बींग्स का है चाहे एनिमल्स का है। इसके अलावा वो सभी प्रिपरेशन जो, जो ह्यूमन बॉडी है उससे किसी इंसेक्ट को रिपेल करने के लिए यूज की जाती है वो भी मेडिसिनल और ड्रग्स के अंदर आती है। इसके अलावा वो सभी सब्सटेंसेस जो फूड से अलग है और जो हमारे जो ह्यूमन बॉडी के या एनिमल्स के जो बॉडी स्ट्रक्चर है या उनके फंक्शन को है उनको अल्टर करने के लिए यूज किया जाता है, उनमें किसी भी तरह से कोई फंक्शन को अल्टर करता है, इफ़ेक्ट करता है उस चीज़ को। या उसके अलावा जो वर्मिन्स होते हैं, जो जंगली छोटे जीव होते हैं, उनके डिस्ट्रक्शन के लिए, इंसेक्ट के यूज को मारने के लिए जो ह्यूमन बींग्स में एनिमल्स में डिजीज फैलाते हैं उनको जो मारने के लिए यूज होते हैं वो भी ड्रग्स एंड मेडिसिनल प्रोडक्ट के अंदर आ जाते हैं। इसके अलावा वो सभी कंपोनेंट्स जो ड्रग्स किसी भी फॉर्म में, सॉलिड फॉर्म में, लिक्विड फॉर्म में या किसी भी वे में जो ड्रग्स को बनाने के काम आते हैं, जितने भी कंपोनेंट, जैसे कि चाहे वो एम्प्टी जेलेटिन कैप्सूल्स भी होता है, वो सब भी ड्रग्स एंड मेडिसिनल प्रोडक्ट के अंदर ही आता है। उसके अलावा मेडिकल डिवाइसेज, जितने भी डिवाइसेज होते हैं जो इंटरनल या एक्सटर्नल यूज के लिए यूज होते हैं, डायग्नोसिस में, ट्रीटमेंट में, मिटिगेशन में, प्रिवेंशन में, जो डिजीज होते हैं या डिसऑर्डर्स होते हैं ह्यूमन बींग्स के, एनिमल्स के, वो सब भी ड्रग्स एंड मेडिसिनल प्रोडक्ट के अंदर आ जाते हैं। अगर मेडिसिन को उनके नेचर के हिसाब से development, नेचर ऑफ development के हिसाब से अगर हम उनको डिवाइड करते हैं तो उनको हम दो हिस्सों में बांट सकते हैं, ब्रांडेड ड्रग्स और जेनरिक ड्रग्स के।
अगर हम ब्रांडेड ड्रग्स की बात करते हैं तो ब्रांडेड ड्रग्स वो ड्रग्स होती है जो उन फार्मास्यूटिकल कंपनीज के द्वारा बेची जाती है जो उस मॉलिक्यूल को रिसर्च करती है, डिस्कवर करती है, डेवलप करती है और उसके बाद उसको पेटेंट करा लेती है। जितने भी इनोवेटर फार्मास्यूटिकल कंपनी जो होती हैं वो जितने भी उनके डिस्कवर्ड मॉलिक्यूल्स होते हैं उनको एक ब्रांड नेम दे के प्रमोट करते हैं और जो उनका जेनरिक नेम होता है या इंटरनेशनल नॉन प्रोप्राइटरी नेम होता है उसके अलावा वो उसको एक ब्रांड नेम देते हैं, उसके द्वारा वो प्रमोट करते हैं। जो रिसर्च और डेवलपमेंट होता है वो काफ़ी हाईली इन्वेस्टेड प्रोजेक्ट होता है, बहुत खर्चा आता है। एक मॉलिक्यूल जब रिसर्च होता है उसके बाद उसको कम से कम पाँच से सात साल लगते हैं मार्केट में पहुंचने के लिए। एक नए मॉलिक्यूल को डिस्कवर होने के बाद तो उसकी जो कॉस्ट हो जाती है रिसर्च और डेवलपमेंट की वो काफ़ी इंक्रीज हो जाती है। तो इसीलिए जो ब्रांडेड मेडिसिन है, ब्रांडेड ड्रग्स है, जब तक वो पेटेंट में रहती है उसकी जो कॉस्ट होती है वो बहुत हाई होती है, क्योंकि एक फार्मास्यूटिकल कंपनी को अपने वो खर्चे भी पूरे करने होते हैं जितना खर्चा उसने रिसर्च और डेवलपमेंट में लगाया है। अगर हम जेनरिक मेडिसिन की बात करें तो जब एक पेटेंट ख़त्म हो जाता है किसी भी ब्रांडेड ड्रग्स का, उसके बाद जो दूसरे फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरर्स होते हैं, जो इनोवेटर से अलग दूसरे फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरर्स होते हैं, वो भी उसको बनाने के लिए अलाउ हो जाते हैं। उसके बाद जो वो दूसरे फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरर्स भी उस मॉलिक्यूल्स को अपनी कंपनी के नाम के अंदर लॉन्च करते हैं, उसको मार्केट में सेल करते हैं, तो वो एक जेनरिक ड्रग्स में आ जाती है और जो मैन्युफैक्चरर्स उनको बना रहे होते हैं उनको हम जेनरिक फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरर्स बोल देते हैं। जो जेनरिक ड्रग्स होती हैं उनमें रिसर्च और डेवलपमेंट की कॉस्ट नहीं होती, ना के बराबर होती है, केवल उनको अपनी फॉर्मुलेशन ही तैयार करनी पड़ती है, ड्रग डिपार्टमेंट से अप्रूवल लेना पड़ता है। तो जो उसकी जो वो हाई कॉस्ट होती है उसकी रिसर्च की, जो डेवलपमेंट की, वो उन पे एप्लीकेबल नहीं होती, तो वो उसको कम कीमत पे बेचते हैं ताकि वो ब्रांडेड ड्रग्स से कंपटीशन कर सके। तो इसी वजह से जो जेनरिक ड्रग्स हैं उनके प्राइसेज आपको कम मिलते हैं। अगर हम ब्रांडेड ड्रग्स की या जेनरिक ड्रग्स की बात करते हैं, उसके अलावा जो फार्मास्यूटिकल कंपनीज है वो मेडिकल डिवाइसेज में भी डील करती है, सर्जिकल प्रोडक्ट में भी डील करती है, न्यूट्रास्यूटिकल्स में भी डील करती है, कॉस्मेटिक्स में भी डील करती है और, और भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स में वो डील करती हैं। अगर हम इंडियन पॉइंट ऑफ व्यू की बात करें तो इंडिया में थोड़ा सा डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू होता है ड्रग्स के बारे में, उनके सेलिंग के बारे में। तो यहाँ पे जो पॉपुलर है वो ब्रांडेड जेनरिक्स काफ़ी पॉपुलर होती है। ब्रांडेड जेनरिक्स को अगर आपको समझना है तो वो वो जेनरिक ड्रग्स होती हैं जिनको हम ब्रांड नेम एफिक्स करके बेचते हैं। मतलब होती वो है इन नेचर, मतलब वो उसके इनोवेटर फार्मास्यूटिकल कंपनीज की नहीं होती, दूसरी फार्मास्यूटिकल कंपनीज ने बनाई होती है, लेकिन वो भी उसको एक ब्रांड नेम रख के बेचती हैं। indian pharmaceutical market में इसी वजह से आपको जितनी भी मेडिसिन मार्केट मेडिसिन मिलेगी वो सब एक ब्रांड नेम के साथ मिलेगी, तो वो बहुत डिफिकल्ट हो जाता है, ये चीज़ बहुत डिफिकल्ट कर देती है indian pharmaceutical market में।
जेनरिक मेडिसिन में और ब्रांडेड मेडिसिन में डिफ्रेंशिएट करने में। अगर हम बाहर थोड़ी सी डेवलप्ड कंपनी की कंट्रीज़ की बात करते हैं, जैसे यूएसए की मार्केट की अगर हम बात करते हैं तो वहाँ पे ब्रांड नेम केवल आपको केवल इनोवेटर की पैकेजिंग के ऊपर ही मिलेगा। उसके अलावा जितने दूसरे मैन्युफैक्चरर्स होंगे, जेनरिक मैन्युफैक्चरर्स होंगे, वहाँ पे वो उसको जेनरिक नेम से या इंटरनेशनल नॉन प्रोप्राइटरी नेम से ही बेचते होंगे, उनमें कोई भी ब्रांड नेम वो उसकी पैकिंग के ऊपर नहीं रखते। अगर हम ड्रग को डिवाइड करें उनके नेचर ऑफ सेलिंग, तो हम उसको दो इस दो टाइप में डिवाइड कर सकते हैं। एक प्रिस्क्रिप्शन ड्रग्स होती है और दूसरी over the counter OTC drugs होती है। जो हमने उनके नेचर के डेवलपमेंट के नेचर के ऊपर से के हिसाब से डिवाइड किया था ड्रग्स को ब्रांडेड और जेनरिक ड्रग्स में, वो कोई सी भी हो सकती है। दोनों ही तरह की ड्रग्स को आप एक को दो ही तरह से बेचा जा सकता है, या तो उसको एज ए प्रिस्क्रिप्शन ड्रग्स बेचा जा सकता है या उसको ओवर द काउंटर ड्रग्स बेचा जा सकता है। अगर हम प्रिस्क्रिप्शन ड्रग्स की बात करते हैं तो ये जो ड्रग्स होते हैं इनके साइड इफेक्ट्स काफ़ी हाई होते हैं अगर इनको किसी रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर की सुपरविजन के बिना लिया जाए तो। इसी की वजह से इनको प्रिस्क्रिप्शन कैटेगरी में रखा होता है और इनको केवल जो रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर्स होते हैं, डॉक्टर्स होते हैं, उनकी प्रिस्क्रिप्शन के अगेंस्ट ही बेचा जा सकता है। अगर हम ओटीसी ड्रग्स की बात करें तो कुछ ड्रग्स ऐसी होती है जिनकी जो स्मॉल डोज होती है या उनकी जो सीरियसनेस होती है साइड इफेक्ट की वो कम होती है स्मॉल डोजेज में, या थोड़ी जो एप्लीकेबल डोज होती है उसमें वो कम होती है, तो उनको थोड़ा सा अलग कैटेगरी में रख दिया जाता है। जैसे पेन किलर्स होते हैं कुछ या फीवर वगैरह की होती है, तो उनको उनके जो साइड इफेक्ट होते हैं जो थोड़े कम होते हैं तो उनको इस इस कैटेगरी में रख दिया जाता है कि इन एक स्मॉल डोज में जो केमिस्ट है, जो फार्मेसिस्ट है, वो बिना प्रिस्क्रिप्शन के भी पेशेंट को या उसके केयर टेकर को दे सकता है, तो उनको हम ओटीसी ड्रग्स कहते हैं। अब बात करते हैं Pharmaceutical Market Size के बारे में। कुछ बिजनेस रिसर्च कंपनीज के हिसाब से जो ग्लोबल Pharmaceutical market है वो 934.8 बिलियन डॉलर्स की थी 2017 में, और जो उसको 2021 तक 1170 बिलियन डॉलर तक पहुंचने का अनुमान है। जो जो उनकी ग्रोथ रेट रहेगी वो 5 से 6 परसेंट रहेगी। अगर हम आई बी ई एफ के हिसाब से बात करें तो जो इंडियन फार्मास्यूटिकल सेक्टर है वो 100 बिलियन डॉलर और जो मेडिकल डिवाइस की जो मार्केट है वो 20 बिलियन डॉलर 2025 तक पहुंचने का अनुमान है। जो फार्मास्यूटिकल एक्सपोर्ट है इंडिया से वो जो, जो फाइनेंशियल ईयर 19 की अगर हम बात करें तो 19.14 बिलियन यूएस डॉलर था। जो फार्मास्यूटिकल एक्सपोर्ट है उसमें बल्क ड्रग्स आती हैं, इंटरमीडिएट्स आते हैं, ड्रग फॉर्मुलेशंस आती है, बायोलॉजिकल्स आते हैं, आयुष एंड हर्बल प्रोडक्ट्स आते हैं और सर्जिकल प्रोडक्ट्स आते हैं। जो इंडियन डोमेस्टिक मार्केट है उसका टर्नओवर 1.4 लाख करोड़ 2019 में पहुंच गया था, जो कि 9.8 परसेंट से ईयर ऑन ईयर बढ़ रही है। जो उसका 2018 में था वो 1.3 करोड़ रुपीज़ के नियर अबाउट था, जो अब 1.4 लाख करोड़ हो चुका है। अगर हम Growth Opportunity की बात करते हैं तो जो Pharmaceutical Industry है वो वर्ल्ड की टॉप ग्लोबल मार्केट्स में से एक है और ये एक ऐसी इंडस्ट्री है जो कोविड नाइन्टीन से लीस्ट इफेक्टेड थी। जो indian pharmaceutical industry की ग्रोइंग रेट की अगर हम बात करें तो वो सी जी आर फिफ्टी परसेंट के हिसाब से बढ़ रही है लास्ट फाइव ईयर से और उसमें काफ़ी अच्छी ग्रोथ की संभावनाएँ हैं। अगर हम मेडिसिन स्पेंडिंग की बात करते हैं तो वो भी नाइन से ट्वेल्व परसेंट के हिसाब से अगले पाँच साल तक बढ़ने की उम्मीद है। अब बात करते हैं कि marketing और सेलिंग टाइप्स कितने तरह के होते हैं, किस तरह हम pharmaceutical market में हम मेडिसिन को बेच सकते हैं। तो कई तरीके से हो सकते हैं, pharmaceutical industry में कई तरीके होते हैं अपना sell करने के लिए। सबसे पहले तो ब्रांडेड ड्रग marketing आ जाती है, दूसरे केसेज में जेनरिक ड्रग marketing आ जाती है, तीसरे में फार्मा Pcd फ्रेंचाइजी marketing आ जाती है, फिर हम ओटीसी ड्रग marketing की बात करते हैं, उसके बाद इंस्टीट्यूशनल sale सप्लाई आ जाती है कॉर्पोरेट हॉस्पिटल्स में, डिस्पेंसरीज में, फार्मेसी सेल में, और लास्ट में हम ऑनलाइन फार्मेसीज के बारे में रख रहे हैं। पहले ब्रांडेड ड्रग marketing की बात करते हैं। इसमें पहले एक pharmaceutical company एक नए प्रोडक्ट को, एक नए मॉलिक्यूल को इनोवेट करती है, उसके बाद सारे क्लिनिकल ट्रायल्स को पास करके उसके पेटेंट के लिए अप्लाई करती है और फिर उसको मार्केट में बेचती है मोनोपोली बेसिस पे, उसका कोई कंपटीशन नहीं होता। या तो वो किसी ऐसे पर्टिकुलर डिजीज़ के लिए मेडिसिन बनाती है जिसकी अभी मेडिसिन नहीं है, या अगर मेडिसिन है किसी डिजीज़ की तो कोई ऐसा एक्स्ट्रा बेनिफिट वाला मॉलिक्यूल बनाती है जिसके कम साइड इफेक्ट हो या हायर रिजल्ट्स हो, तो वो बनाती है। लेकिन फार्मास्यूटिकल indian pharmaceutical market के हिसाब से थोड़ा डिफरेंट हो जाता है। हम उन चीज़ों को ब्रांडेड ड्रग में कहते हैं जो डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन पे बिकते हैं। थोड़ा सा डिफरेंट है अभी तक, आगे पता नहीं क्या होगा नहीं होगा, लेकिन अभी हम उनको भी हम इसको एथिकल marketing भी कहते हैं, ब्रांडेड marketing भी कहते हैं, जो डॉक्टर्स की प्रिस्क्रिप्शन पे बिकता है। लेकिन असल में ब्रांडेड ड्रग marketing वही होता है जब एक कंपनी इनोवेट करती है मॉलिक्यूल को, क्लिनिकल ट्रायल्स को पास करती है, पेटेंट कराती है और उसके बाद उसको मार्केट में बेचती है। अगर हम जेनरिक ड्रग marketing की बात करते हैं तो जब पेटेंट एक्सपायर हो जाता है किसी मॉलिक्यूल का तो दूसरी कंपनीज भी उनको बना लेती है, तो उसको हम बेसिकली जेनरिक ड्रग marketing में रखते हैं। लेकिन इंडियन पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम बात करते हैं तो थोड़ा सा ये हो जाता है कि जो एक्चुअली इंडिया में सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि यहाँ पे प्रिस्क्रिप्शन ड्रग्स और नॉन प्रिस्क्रिप्शन ड्रग्स और टीसी ड्रग्स भी आपको बिना प्रिस्क्रिप्शन आती है। तो यहाँ पे जो जेनरिक मेडिसिन का है वो कॉन्सेप्ट थोड़ा सा चेंज हो जाता है। जब वो ड्रग सीधा डिस्ट्रीब्यूटर पे आ रही है, सी एंड एफ पे आ रही है, फिर डिस्ट्रीब्यूटर पे आ रही है और सीधा केमिस्ट पे जा रही है बिना डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के इन्वॉल्वमेंट की, चाहे वो प्रिस्क्रिप्शन ड्रग्स है या ओटीसी ड्रग्स है, तो वो बेसिकली वो कम रेट पे आती है और कम रेट पे ही बिकती है। तो उनका कॉन्सेप्ट थोड़ा सा इंडियन पॉइंट ऑफ व्यू से चेंज हो जाता है जेनरिक ड्रग marketing में। और फार्मास्यूटिकल फ्रेंचाइजी marketing की बात करते हैं, जो हमने ऊपर के दो वेज अभी डिस्कस की है, उन्हीं के वे से ही फ्रेंचाइजी marketing में भी ड्रग बेची जाती है। लेकिन उसमें क्या होता है कि पहले दो वे में जो pharmaceutical company है वो अपने ही sales टीम को अपॉइंट करके, चाहे वो डॉक्टर से प्रिस्क्रिप्शन लिखवा रही है या डिस्ट्रीब्यूटर के थ्रू sell कर रही है, दोनों ही वे में अपनी sales टीम रख के काम करती है। लेकिन जब फार्मास्यूटिकल फ्रेंचाइजी marketing की हम बात करते हैं तो वहाँ पे इसमें एक्चुअली स्मॉल या माइक्रो साइज pharmaceutical company होती है जो इतना फंड नहीं लगा सकती कि पूरे ऑल ओवर इंडिया या जिन भी डिस्ट्रिक्ट्स में या जिन भी स्टेट्स में वो काम कर रही है वहाँ पे अपनी sales टीम को अपॉइंट कर सके। तो वो क्या करती है, वो उन इंडिविजुअल्स को ढूंढती है, डिस्ट्रीब्यूटर्स को ढूंढती है या sales प्रोफेशनल्स को ढूंढती है जो उनके लिए marketing कर सके, प्रमोशन कर सके, और उनको वो सारे कमर्शियल राइट्स देती है आ, अपने बिहाफ पे अपना नाम यूज करने का, डिस्ट्रीब्यूशन करने का, पेमेंट कलेक्शन करने का। और वो जो सब कुछ होता है वो मोनोपोली बेसिस पे होता है कि उनके एरिया में किसी और को वो प्रोवाइड नहीं कराया जाएगा। तो उस कॉन्सेप्ट को हम Pharma Franchise Marketing कह देते हैं, Pcd Pharma Franchise कह देते हैं। तो वो उस कॉन्सेप्ट में आ जाता है। जो ये हमने कोर्स बनाया है बेसिकली उसी के लिए बनाया है। आप थ्रू आउट कोर्स जितने भी हम आगे थोड़े से Video कवर करेंगे उसमें Pharma Franchise Marketing के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। अगर हम ओटीसी ड्रग्स की बात करते हैं, marketing की बात करते हैं, तो उनमें हमने डिस्कस किया था कि वो सारी ड्रग्स आती है जिनको हम बिना प्रिस्क्रिप्शन के, मेडिकल प्रैक्टिशनर के बिना प्रिस्क्रिप्शन के बेच सकते हैं। तो उसमें भी बेसिकली जनरली दो ही तरह से marketing होती है, या तो वो आपको सस्ते रेट में एज ए जेनरिक मिल जाएगी या फिर वो ब्रांडेड में आ जाती है। लेकिन उसमें ब्रांडेड का ये होता है कि उसमें डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन नहीं करता, उसमें थोड़ा एडवर्टाइजमेंट का खेल चला जाता है। जितनी भी प्रिस्क्रिप्शन ड्रग्स होती है, चाहे वो ब्रांडेड हो या जेनरिक हो, उनकी आप एडवर्टाइजमेंट नहीं कर सकते। उनको केवल आप डॉक्टर को कन्विंस करके उसकी प्रिस्क्रिप्शन के अगेंस्ट ही बेच सकते हो। लेकिन जो ओटीसी ड्रग्स होती हैं उनकी जो एडवर्टाइजमेंट होती है सर्टन रेगुलेशन के थ्रू, उनकी जो एडवर्टाइजमेंट होती है वो अलाउेबल होती है। आपने देखा होगा कि कुछ पेन किलर्स की या दूसरे चीज़ों की ऐड आपने डिजिटल marketing में या टीवी वगैरह पे भी या आपने वहाँ पे देखी होगी, तो वो ओटीसी ड्रग्स की कैटेगरी में आती है। इसी वजह से उनकी जो एडवर्टाइजमेंट होती है वो पर, परमिटेड होती है और आप उसकी एडवर्टाइजमेंट को कर सकते हैं। अगर हम इंस्टीट्यूशनल sell की बात करते हैं तो क्या होता है कि कुछ कॉर्पोरेट हॉस्पिटल्स होते हैं, डिस्पेंसरीज होती है या गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स होते हैं या रिसर्च सेंटर्स होते हैं या फार्मेसी चेन वगैरह लगा लो। आजकल ऑनलाइन फार्मेसी का कॉन्सेप्ट आ रहा है, वो भी एक अपना सेंटर स्टोर ही रखते हैं जहाँ से वो डायरेक्टली कंपनी से खरीदने की कोशिश करते हैं। तो कंपनीज क्या होती है, pharmaceutical कंपनीज कभी-कभी उनमें से बच के सीधा इंस्टीट्यूशनल को सप्लाई कर देती है, हॉस्पिटल्स को, कॉर्पोरेट हॉस्पिटल को, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स की जो सप्लाई होती है उनकी जितनी सप्लाई होती है वो भी फार्मास्यूटिकल कंपनी के थ्रू ही होती है, टेंडर्स वगैरह निकलते हैं, जो भी उनका प्रोसीजर होता है तो वो सीधे इंस्टीट्यूट को सप्लाई कर देते हैं। ऑनलाइन फार्मेसी आज के टाइम में काफ़ी ग्रोविंग एस्पेक्ट है, काफ़ी अच्छी स्पीड से बढ़ रहा है, अपनी मार्केट में प्रेजेंस बना रहा है। लेकिन ऑनलाइन फार्मेसी की भी अगर बात करते हैं तो उस पर भी दोनों ही तरह की मेडिसिन बिक सकती है, प्रिस्क्रिप्शन भी और ओटीसी भी। जो ओटीसी ड्रग्स है वो बिना प्रिस्क्रिप्शन के बिक सकती है और जो प्रिस्क्रिप्शन ड्रग्स है वो प्रिस्क्रिप्शन के अगेंस्ट ही बिक सकती है। तो उसके लिए एक्चुअली अभी ज़्यादा रेगुलेशंस नहीं है इंडिया में, कोई पर्टिकुलर डेफिनेशन नहीं है कि ऑनलाइन फार्मेसी में कैसे बिक सकती है। फिर भी general retail drug licence, GST number और एक वैलिड प्रिस्क्रिप्शन का होना ज़रूरी होता है ऑनलाइन फार्मेसी में। उम्मीद करेंगे ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। Thanks for watching.